प्रेंड्स वेल्कम बैक टू माई यूटूब कैनल कुसाग्रेंट फैमिली कैसे हैं आप सभी आई होप आप सभी अच्छोंगे प्रेंड्स आज हम एक लब दही से पूरी परिवार की लिए सबची बनाएंगे तो देखिए चलते हैं मारी नसुरी में प्रेंड्स यहाँ पर हमें एक कटोरी दही लेना है और उसमें एक चमच धनिया पाउडर आदी चमच हल्दी पाउडर आदी चमच कस्मीरी लाल मिर्च आदी चमच लाल मिर्च पाउडर को हम ने यहाँ डाल दिया हुआ है सबी मसाले को हम दही में अच्छे से मिक्स करेंगे जिसे की मसाला अच्छे से दही से मिल सके फ्रेंड्स आप मानेंगे नहीं इस सबची खाने में बहुत ही जानद अच्छी लगेगी और आप देखना ये छटपट बनकर त्यार की हो जाती है फ्रेंड्स यहाँ पर हमें एक चम्मचे कसूरी मैथी भी यूच की हुई है कसूरी मैथी डालने से सब्ची का टेस्ट बहुत जांदा बढ़ जाएगा फ्रेंड्स अब हमें एक उकर में ओयल ले लिया हुआ है यहाँ पर हमने सर्टो का ओयल लिया हुआ है और यहाँ पर हमने एक चम्मा जीरा को डाल दिया है जीरा को हम चटकने तक फ्राई करेंगे अब इसके बाद फ्रेंड्स हमने जो मिक्चर बनाया था दही के साथ उसको हमने ओयल में डाल दिया हुआ है दही को तेज आच में चलाना है नहीं तो दही फटने लगेगा अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दही बिल्कुल भी नहीं फटा है और कितने अच्छे से इसका मिक्चर बन कर त्यार हो गया है और देखिए दही में से ओयल निकलना भी स्टार्ट हो गया है यहाँ पर हमें स्वाद अनुसार नमक डाला हुआ है नमक डालने के बाद हम मसाले को अच्छे से भूनेंगे फ्रेंड्स यहाँ पर हमने तीन आलू को छोटे छोटे टुकडों में कट कर लिया हुआ है आलू को जानदा बड़े टुकडों में कट नहीं करना है अब आलू को हम इतना भूलेंगे कि यह अच्छा सा बादामी कलर सा दिखना लगे फ्रेंड्स यहाँ पर हम दो गलास पानी डालेंगे जानदा पतली सबजी नहीं बनाएंगे क्योंकि इसमें दही डाला हुआ है तो इसमें बहुत जल्दी एक गारी भी हो जाएगी फ्रेंड्स यहाँ पर हम दो सीटी लेकर इस सबजी को बना कर तियार कर लेंगे आप भी बना कर देखिए कैसा लगा आपको मेरा वीडियो वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और अगर आप चैनल पर नू हो तो चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूलना फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाए टेक क्यार और इसी फिरकार के नए नए वीडियो को देखने के लिए आप मेरे चैनल पर बने रहिए और चैनल को जांदा से जांदा सपोर्ट कीजिए तब तक के लिए बाए टेक क्यार